Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and functions. और इस यूनिट का मैं थर्ड चैप्टर कवर कर रही हूँ जो कि है cell cycle and cell division. आपके ncert में चैप्टर नंबर 10 है और आज हम कर रहे हैं NCERT solution question number 9 to 16। हम ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर 1 टू 8 कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, वो सेशन नहीं देखा है, तो प्लीज़ पहले वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करिए, राइट। चलिए तो बेटा जल्दी जल्दी सारे के सारे बच्चे अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए। अटेंडेंस कैसे लगाना है ये तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कैसे लगाना है अटेंडेंस। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहन और पड़ोसियों को, जिससे वो भी आपके साथ जुड़ सके और अच्छे से पढ़ाई कर सके, राइट। तो विदाउट एनी फर्दर डिले हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज का पहला क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन नंबर 9 है, Find examples where the four daughter cells from meiosis are equal in size and where they are found in unequal in size, right? तो बेटा पहली बात तो meiosis कहाँ होता है, है ना? तो हम बात करते हैं डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में, राइट, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में उनके germ cell, right, diploid organism के जर्म सेल में जो कि कैसे होते हैं, डिप्लॉयड होते हैं, मतलब टू एन होते हैं। इनमें क्या होता है जल्दी बताइए, मियोसिस होता है। क्या होता है? मियोसिस होता है, तो बनते हैं गैमीट। क्या बनते हैं? गैमीट। और ये गैमीट जो है ये कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। कैसे होते हैं? हैप्लॉइड, राइट। ये प्रोसेस होती है। अब गैमीट की फॉर्मेशन प्रोसेस को हम कहते हैं गैमेटोजेनेसिस। क्या बोलते हैं? गैमेटोजेनेसिस। तो गैमेटोजेनेसिस जो है वो दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। एक मेल में होती है, एक फीमेल में होती है। हाँ बिल्कुल होती है, बट जर्म सेल में क्रोमोसोम का नंबर मेल में और फीमेल दोनों में बराबर होगा, ठीक है। अगर मेल में हम बात करें गैमेटोजेनेसिस की, in male इन मेल गैमेटोजेनेसिस को हम क्या बोलते हैं, जल्दी बताइए। इन मेल गैमेटोजेनेसिस को हम क्या कहते हैं? इन मेल गैमेटोजेनेसिस को हम कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, राइट। और इन फीमेल गैमेटोजेनेसिस को हम क्या कहते हैं? ऊजेनेसिस, राइट। तो मेल में हम क्या कहते हैं गैमेटोजेनेसिस को? स्पर्मेटोजेनेसिस। क्या कहते हैं? स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होती है बेटा? स्पर्म फॉर्मेशन, मतलब स्पर्मेटोजोआ की को बनाने वाली प्रोसेस, राइट। स्पर्मेटोजोआ को बनाने वाली प्रोसेस। वहीं पर ऊजेनेसिस किसमें होती है? फीमेल में। ऊजेनेसिस क्या होता है बेटा? देखिए, स्पर्मेटो, स्पर्मेटो का मतलब होता है स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म, जेनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन, राइट। यहाँ पर ऊ का मतलब है ओवम और जेनेसिस का मतलब फॉर्मेशन, राइट। तो ऊजेनेसिस से यहाँ पर क्या बनेगा जल्दी बताइए। ऊजेनेसिस से यहाँ पर ओवम बनेगा और स्पर्मेटोजेनेसिस से यहाँ पर क्या बनेगा? ओवम या एग, राइट। यहाँ पर क्या बनेगा? स्पर्म या स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म, कुछ भी बोल लो, राइट। ओके बेटा, स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म बनाने वाली प्रोसेस में क्या होता है? ये मियोसिस जो होती है, राइट, ये कैसी होती है? इक्वल। क्या शो करती है यहाँ पर देखिए, इक्वल इन साइज। यहाँ पर जो स्पर्म बनते हैं वो कैसे होते हैं? इक्वल साइज में होते हैं। वहीं पर जो ओवम बनता है ये कैसा होता है? अनइक्वल डिवीजन, राइट। यहाँ पर जो सेल्स हैं आ, किसको बनाने के दौरान, ओवम को बनाने के दौरान यहाँ पर अनइक्वल होते हैं और यहाँ पर स्पर्म्स में जो आ, मैं बात करूँ साइज की तो वो इक्वल होते हैं। क्लियर है? तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इक्वल किसमें होता है? इक्वल साइज इन, जल्दी बताइए किसमें? स्पर्म, राइट। और अनइक्वल किसमें होता है? ओवम, ओवम की फॉर्मेशन की प्रोसेस, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, तो हम आगे बढ़ जाते हैं, देख लेते हैं एक बार क्या बोल रहे हैं ये। द फोर डॉटर सेल्स, आपको बताया मैंने कि मियोसिस से क्या बनते हैं, एक सेल से, एक पेरेंट सेल से चार डॉटर सेल बनती है। वहीं पर माइटोसिस में एक पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल बनती है, राइट। तो यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, एक मियोसिस होगी तो हमें कितने सेल मिलेंगे? चार सेल, राइट। कितने सेल मिलेंगे? चार सेल। मेल में चार मिलेंगे, फीमेल में एक ही मिलेगा क्योंकि तीन डीजनरेट हो जाते हैं, राइट। ऐसा हमने कहाँ पढ़ा था, जल्दी बताइए कहाँ पढ़ा था? Sexual reproduction in flowering plants. Okay, the four, the four daughter cells created during meiosis ठीक है, during meiosis, during the generation of male gametes, मतलब spermatozoa in a human beings are similar in size. तो बेटा यहाँ पर जब मियोसिस के दौरान पर गैमीट का फॉर्मेशन होता है, मेल गैमीट का फॉर्मेशन होता है, मतलब स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होता है, मतलब स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, इस दौरान पर जो स्पर्म्स बनते हैं उनका साइज क्या होता है, सिमिलर, राइट। वहीं पर then during the creation, during the creation of female gamete, okay, female gamete के फॉर्मेशन के टाइम पर, क्रिएशन के टाइम पर, मतलब ओवम के टाइम पर, in human beings the four daughter cells are unequal in size. तो यहाँ पर जो चार डॉटर सेल्स होती है वो कैसी होती है, अनइक्वल होती है इन साइज, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए, स्क्रीनशॉट ले लिया या नहीं? तो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा क्वेश्चन नंबर टेन, राइट। तो क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है, distinguish anaphase of mitosis from anaphase one of meiosis, right. तो अगर मैं बात करूं एनाफेज की, किसकी, माइटोसिस के एनाफेज की, माइटोसिस के एनाफेज की, तो यहां पर क्या होता है बेटा, यहां पर क्या होता है, यहां पर होता है स्प्लिटिंग, स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमेयर। किसकी स्प्लिटिंग होती है, सेंट्रोमेयर की। और क्या होता है जल्दी बताइए, splitting of centromere and chromatids moves towards, towards the opposite pole, right. तो यहाँ पर बेटा क्या होता है, ये जो सेंट्रोमेयर है इसमें स्प्लिटिंग हो जाती है, जो क्रोमोसोम है उसकी क्रोमैटिड्स जो है, सिस्टर क्रोमैटिड्स है वो सेपरेट हो जाती है एंड सिस्टर क्रोमैटिड जो है वो अपोजिट पोल की तरफ मूव करने लगती है, राइट। वहीं पर मैं माइटोसिस की बात करूं, मियोसिस की बात करूं, किसकी, मियोसिस की, तो मियोसिस की मैं क्या बोलूंगी, मियोसिस में एनाफेज वन में क्या होता है बेटा, एनाफेज वन में क्या होता है, यहां पर क्या होगा बेटा, सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, किसका सेपरेशन होता है बेटा? होमोलोगस क्रोमोसोम्स का। एंड होमोलोगस क्रोमोसोम्स, या हम बोले साइनेप्ड होमोलोगस क्रोमोसोम, और हम क्या बोल सकते हैं, synapsed homologous chromosomes moves towards the opposite pole, right बेटा। तो देखिए यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर क्या हो रहा है बेटा, यहां पर क्रोमैटिड्स, कौन सी क्रोमैटिड्स की बात कर रहे हैं हम यहां पर बेटा, सिस्टर क्रोमैटिड्स। तो यहां पर क्या हो रही है, सिस्टर क्रोमैटिड सेपरेट हो रही है और वो क्या कर रही है, ऑपोजिट पोल की तरफ मूव कर रही है, राइट। वहीं पर मैं बात करूं किसकी, यहां पर, तो यहां पर जो होमोलोगस क्रोमोसोम की क्रोमैटिड्स है, कौन सी, non sister chromatids of homologous chromosome, क्या कर रही है बेटा, non sister chromatids, non sister chromatids, right. किसकी बात कर रहे हैं हम, नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स की। ओके बेटा, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए। ओके, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है तो हम आगे बढ़ जाते हैं बेटा। तो देखिए क्या बोल रहे हैं, difference between anaphase of mitosis from anaphase one of meiosis. तो देख लेते हैं क्या क्या डिफरेंस है मियोसिस के एनाफेज और माइटोसिस के एनाफेज में, राइट। चलिए तो देखिए बेटा, मियोसिस का एनाफेज टू और माइटोसिस का एनाफेज तो सिमिलर होगा, इसीलिए इन्होंने डिफरेंस किसमें पूछा है, anaphase of mitosis and anaphase one of meiosis, right. समझ गया क्यों पूछा इन्होंने। देखिए during mitosis chromatid separates from one another. यहां पर बेटा एक क्रोमोसोम पे जो दो क्रोमैटिड्स थी वो क्या हो जाती है, सेपरेट हो जाती है। But during meiosis synapsed homologous chromosome, prophase one में साइनेप्सिस हुई थी, साइनेप्ड मतलब ऐसा नहीं है कि साइनेप्ड है अभी, राइट, साइनेप्सिस अभी है नहीं, साइनेप्सिस तो हट गई, वो तो कब हो जाती है बताइए। यहाँ पर साइनेप्सिस जो है, होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो सेपरेट तो हो जाते हैं, सेपरेट का मतलब ये बाइवेलेंट स्ट्रक्चर ब्रेक तो हो जाता है कहाँ पर आपके डायकाइनेसिस में, मतलब यहाँ पर अभी ये मिले हुए नहीं है, अलग-अलग है। बट इनका कहना, साइनेप्ड होमोलोगस क्रोमोसोम का कहना है कि जिनके बीच में पेयरिंग हुई थी उन होमोलोगस क्रोमोसोम की हम बात कर रहे हैं, वो क्या होते हैं, स्प्लिट होते हैं एक दूसरे से ड्यूरिंग एनाफेज 1, राइट। अब देखिए, it is important to recollect here that during the metaphase stage of prophase chromosome lie on the equator. तो बेटा क्या होता है, क्या बोल रहे हैं ये कि मेटाफेज स्टेज पे प्रोफो, अ, क्या बोल रहे हैं, metaphase stage of prophase chromosome lie on the equator, right. तो जो प्रोफेज के बाद क्रोमोसोम्स मेटाफेज में आए तो ये सारे के सारे क्रोमोसोम कहाँ जाकर अलाइन हो गए, इक्वेटर पे, मेटाफेजिक प्लेट पर या इक्वेटोरियल प्लेट पर, right, with their centromere lying on the metaphase. इनका सेंट्रोमियर जो है वो कहाँ लाई कर रहा था, मेटाफेज प्लेट पर, राइट। द सेंट्रोमियर सेपरेट्स, अब क्या होता है, सेंट्रोमियर जो है वो सेपरेट होता है and the chromatids travel opposite poles throughout the anaphase. और जो क्रोमैटिड्स थी बेटा वो क्या हो गई, सेपरेट हो गई और अपोजिट पोल की तरफ मूव करने लगी, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं? तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये हमने किसकी बात करी, माइटोसिस की। किसकी? ये ऊपर माइटोसिस की बात करी, ये हमने किसकी बात करी, मियोसिस की। और यहाँ पर ये जो बात हो रही है कि भाई क्या हो रहा है, मेटाफेज में जो है क्रोमोसोम जो है उसकी जो क्रोमैटिड्स है वो सेपरेट होके कहाँ पर मूव कर रही है, अपोजिट पोल पर। मतलब ये एनाफेज की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं, एनाफेज की, राइट। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर देखिए ये बात हो रही है किसकी, एनाफेज 1 की। इन मेटाफेज 1, मेटाफेज 1 के बाद ही एनाफेज 1 आता है। तो मेटाफेज 1 में बेटा कंफ्यूज तो नहीं हो, ये जो बात हो रही है कहाँ पर, ये वाली जो बात है ये किसकी बात हो रही है, जल्दी बताइए। हाँ यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं। ये जो बात हो रही है ये एनाफेज की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है, एनाफेज ऑफ माइटोसिस, राइट। और इतनी जो बात हुई ना बेटा यहां तक, ये जो इतनी बात हुई है ना, ये बात हुई है किसकी, जल्दी बताइए, माइटोसिस की, एनाफेज ऑफ माइटोसिस, ठीक है। ये क्या हुई है बात, एनाफेज ऑफ माइटोसिस। थोड़ा सा उन्होंने घुमा दिया है, एनाफेज ऑफ माइटोसिस, राइट। यहां से जो बात हुई है, राइट, यहां से लेकर यहां तक जो बात हुई है ये किसकी बात हुई है, एनाफेज one of meiosis, right बेटा, इतना क्लियर है ना? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो कंफ्यूज हो जाते, इसलिए मैंने लिख दिया पहले ही, राइट। चलिए अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या बोला, इन मेटाफेज वन ऑफ मियोसिस, किसकी बात कर रहे हैं, metaphase one of meiosis, right. The bivalent arrange, जो बाइवेलेंट है, arrange themselves on the equator, कहाँ पर, इक्वेटोरियल प्लेट पर, इक्वेटर पर अरेंज कर रहे हैं सारे के सारे homologous chromosomes. And centromeres of synapsed homologous chromosomes do not lie on the equator. यहाँ पर जो साइनेप्ड होमोलोगस क्रोमोसोम है उनके क्या बोल रहे हैं, synapsed, uh, centromeres of synapsed homologous chromosome do not lie on the equator, right? Anaphase 1 involves the separation of paired homologous chromosome. बेटा यहाँ पर सिस्टर क्रोमैटिड का सेपरेशन नहीं हो रहा, होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन हो रहा है, या फिर आप ये भी बोल सकते हैं separation of non sister chromatids of homologous chromosome, right? To the opposite poles of the equator, this is known as disjunction of chromosome. इसे हम क्या बोलते हैं, डिसजंक्शन ऑफ क्रोमोसोम। अगर ये जो सेपरेशन है ये अगर प्रॉपर नहीं हुआ तो उसे हम कहते हैं नॉन डिसजंक्शन, राइट। क्या बोलते हैं, नॉन डिसजंक्शन। डिसजंक्शन का मतलब होता है नॉर्मल कंडीशन, नॉन डिसजंक्शन का मतलब होता है एबनॉर्मल कंडीशन, राइट। क्लियर है? तो इसे हम क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो एनाफेज में होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो अपोजिट पोल की तरफ जा रहे हैं, राइट। इसे हमने बोल दिया डिसजंक्शन ऑफ क्रोमोसोम्स, राइट। तो बेटा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए। तो यहाँ पर ये वाला जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये बेटा आपस में क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम। ये क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम। ये क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम। देखिए यहाँ सेम कलर का, ये इसका होमोलोगस है, ये इसका होमोलोगस है, ये भी क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम, राइट। क्लियर है? तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए, ओके। अब देखिए हम बात करते हैं माइटोसिस के एनाफेज की। किसकी? माइटोसिस के एनाफेज की। तो बेटा देखिए यहाँ पर ये जो है ना, ये क्या है, सिस्टर क्रोमैटिड्स है। क्या है, सिस्टर क्रोमैटिड्स। मतलब क्या है बेटा ये, एक ही क्रोमोसोम की दो क्रोमेटिड्स हैं। क्या है? एक ही क्रोमोसोम की दो क्रोमेटिड्स हैं। तो ये क्या है? सिस्टर क्रोमेटिड। मतलब क्रोमोसोम इस कंडीशन में था, इस कंडीशन में, राइट? और ब्रेक होके ये एक ऐसा बन गया, एक ये बन गया, ये इस तरफ जा रहा है, ये इस तरफ जा रहा है, राइट? क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? जल्दी बताइए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, राइट? तो क्वेश्चन नंबर 11 आपसे क्या बोल रहा है? List the main differences between mitosis and meiosis, right? तो माइटोसिस की अगर मैं बात करूं तो माइटोसिस किस में होती है? सोमैटिक सेल में। मियोसिस किस में होती है? जर्म सेल में। माइटोसिस एक इक्वेशनल डिवीजन है, मियोसिस एक रिडक्शनल डिवीजन है। माइटोसिस में क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है डॉटर सेल में, मियोसिस में क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है, राइट? उसके बाद मैं बात करूं माइटोसिस में क्या होता है, <clears throat> दो सेल बनते हैं, दो डॉटर सेल बनते हैं, मियोसिस में चार डॉटर सेल्स बनते हैं, राइट? ये कुछ डिफरेंसेस हो गए हमारे माइटोसिस एंड मियोसिस के। ओके, चलिए तो देखिए, it occurs in all somatic cells. तो माइटो-, माइटोसिस जो है हर टाइप के सोमैटिक सेल्स में होती है and may persist all over the life, right? और ये क्या होती है? ऑल ओवर लाइफ चलती रहती है। But it occurs in reproductive cell मतलब जर्म सेल। मियोसिस किस में होती है? रिप्रोडक्टिव सेल मतलब जर्म सेल। और ये स्पेसिफिक टाइम पर ही होती है जब गैमीट फॉर्मेशन होता है, राइट? तभी क्या होगी? Meiosis, right? It involves single division which leads to two daughter cell only. ये सिंगल डिवीजन में क्या बना रहे? दो डॉटर सेल। वहीं पर इसकी बात करूं, it involves two successive division, meiosis 1 and meiosis 2 होता है ना, which leads to four daughter cell, जिसका रिजल्ट क्या है? चार डॉटर सेल्स, राइट? ये क्या है? Consequent mitotic division are similar to the previous one. यहाँ पर जो कॉन्सिक्वेंट माइटोटिक डिवीजन है वो सिमिलर होती है किसके? प्रीवियस वन के। बट यहाँ पर हम बात करें टू माइटोटिक डिवीजन जो होती है, right, are dissimilar. The first is reductional while the second is equational. Meiosis 1 जो है वो रिडक्शनल डिवीजन है, वहीं पर मियोसिस 2 जो है वो इक्वेशनल डिवीजन है, क्योंकि उसमें क्रोमोसोम का नंबर सेम होता है। जैसे कि मैं बात करूं बेटा, यहाँ पर ये एक सेल था, इस सेल में 46 क्रोमोसोम थे। इस 46 क्रोमोसोम वाले सेल में मियोसिस 1 हुआ तो दो सेल बने, राइट? इन दो सेल में क्रोमोसोम का नंबर 23, 23 है। फिर इन दो से दो बने तो यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर अभी कितना होगा, जल्दी बताइए, 23, 23, 23, 23, राइट? तो ये क्या है हमारी, ये है हमारा सेकंड मियोसिक। ये क्या है? सेकंड मियोसिस या सेकंड मियोटिक डिवीजन। तो ये जो है बेटा ये कैसा है? रिडक्शनल डिवीजन। इसीलिए तो मैंने बोला था सेकंड मियोसिस जो है वो किसके सिमिलर है, जल्दी बताइए किसके सिमिलर होती है? माइटोटिक डिवीजन के, क्योंकि ये कैसा होता है? इक्वेशनल डिवीजन। ये क्या है? इक्वेशनल डिवीजन। क्यों बोल रहे हैं इक्वल? इक्वेशनल डिवीजन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर ये इसके पेरेंट, इस डॉटर सेल के ये पेरेंट है, तो यहाँ पेरेंट और डॉटर में क्या है? क्रोमोसोम का नंबर सेम है, तो इस प्रकार के डिवीजन को हम इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। क्या कहते हैं? इक्वेशनल डिवीजन, राइट बेटा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया बेटा आपने, आगे बढ़े तो देखिए अब क्या बोल रहे हैं, prophase is relatively short and simple. बेचारा प्रोफेज, माइटोसिस का प्रोफेज बहुत सिंपल सा होता है, सिंपल सादा सा होता है, बहुत कम टाइम के लिए शॉर्ट लिव्ड होता है। बट मियोसिस का प्रोफेज वन काफी ज्यादा ड्रामेटिक होता है, परेशान करके रख दिया है, नाक में दम करके रख दी है, ठीक है। प्रोफेज वन को भी हमने डिवाइड किया है, सब डिवाइडेड इनटू फाइव फेजेस, जो कि था leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis, right. तो देखिए यहाँ पर prophase one is very long and elaborate, which comprises five sub-phases like leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis, right? तो बेटा यहाँ पर ये काफी ज्यादा ड्रामेटिक फेज है, right. There is no pairing of homologous chromosome. Mitosis में बेटा होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में कोई पेयरिंग नहीं होती, कोई साइनेप्सिस नहीं होती। बट यहाँ पर क्या होता है, homologous chromosomes pair and often undergo crossing over in prophase 1. Crossing over किस फेज में होती है? प्रोफेज 1 के लेप्टोटीन या जाइगोटीन या पैकाइटीन, पैकाइटीन स्टेज में, राइट। चलिए, chromatids are generally genetically similar to the chromosomes they arises from. बेटा यहाँ पर क्रोमैटिड्स जो होती है वो जेनेटिकली सिमिलर होती है किसके, जल्दी बताइए, जिस क्रोमोसोम से वो अराइज करिए, राइट right, क्योंकि यहाँ पर किसी भी प्रकार का क्रॉसिंग ओवर नहीं होता, रिकॉम्बिनेशन नहीं होता, मतलब यहाँ पर वेरिएबिलिटी देखने को नहीं मिलेगी, राइट right? यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो क्रोमैटिड्स में वेरी जेनेटिकली, क्योंकि यहाँ पर होता है क्रॉसिंग ओवर मतलब रिकॉम्बिनेशन, रिकॉम्बिनेशन का मतलब होता है नया कॉम्बिनेशन, राइट। तो chromatids may vary genetically from the chromosomes they emerges from because of crossing over, right, right, right. तो जल्दी से बेटा बिना किसी देरी के स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? जल्दी बताइए।
तो हम आगे बढ़ जाते हैं। ओके भाई, कितना बड़ा है, कितना बड़ा है, तो हाँ बड़ा तो है। चलिए, नो सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स फॉर्म, यहाँ पर किसी भी प्रकार का सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स नहीं बनता, बट यहाँ पर बनता है। किस फेज में? जाइगोटीन फेज में। Synaptonemal complex form among synapsed homologous chromosome during zygotene stage, right? Chromosomes do not unfold and no protein synthesis and transcriptions take place in prophase. यहाँ पर बेटा अनफोल्डिंग नहीं होती, no protein synthesis, no transcription takes place in prophase. वहीं पर यहाँ पर क्रोमोसोम जो होते हैं वो अनफोल्ड होते हैं and protein synthesis and transcription may take place in diplotene or prophase 1 oocytes of specific animal, right? Clear है? Daughter cells have diploid number of chromosomes, मतलब 2n, okay, of chromosome like the parent cell. यहाँ पर पेरेंट सेल के बराबर ही क्रोमोसोम होते हैं, किसमें? डॉटर सेल में। बट यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो डॉटर सेल्स, किसकी बात कर रहे हैं हम? Daughter cells have a haploid number, मतलब n of chromosomes unlike the parent cell. Clear है? यहाँ पर पेरेंट सेल में 2n क्रोमोसोम होते हैं, बट डॉटर सेल में हैप्लॉइड क्रोमोसोम होता है, मतलब हाफ क्रोमोसोम होता है, मतलब एक सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है, राइट? तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। एंड क्वेश्चन नंबर 12 बोल रहा है बेटा what is the significance of meiosis. Meiosis के क्या सिग्निफिकेंस है, राइट? तो भाई मियोसिस के सिग्निफिकेंस की अगर हम बात करें तो बेटा मियोसिस की वजह से हम क्या करते हैं बताइए? हम इसकी वजह से क्या करते हैं? Number of chromosome, chromosomes in specific, specific species become constant, right, is constant. यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा? क्रोमोसोम का नंबर एक स्पीसीज में कांस्टेंट रह पा रहा है, किसके वजह से? मियोसिस की वजह से, राइट? नहीं तो मेल और फीमेल गैमीट में अगर क्या होते, डिप्लॉयड होते, ये दोनों male and female gamete diploid होते तो जो जाइगोट बनता वो टेट्राप्लॉइड बनता। क्या बनता? टेट्राप्लॉइड, मतलब पता नहीं कौन सा दानव बनता है ना। तो ऐसा नहीं है, मियोसिस की वजह से हमें क्या मिल रहा है? हैप्लॉइड क्रोमोसोम, है ना। ये किस में हेल्प कर रहा है? गैमीट फॉर्मेशन में। किस में हेल्प कर रहा है? गैमीट फॉर्मेशन में।
ओके, इसके वजह से हमें क्या मिल रहा है, नए कॉम्बिनेशन मिल रहा है। मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पर क्रॉसिंग ओवर होती है, क्या होती है, क्रॉसिंग ओवर, और इस क्रॉसिंग ओवर की वजह से हमें क्या मिल रहा है, रिकॉम्बिनेशन मिल रहा है। क्या मिल रहा है, नए कॉम्बिनेशन, राइट। रिकॉम्बिनेशन के मतलब है नया कॉम्बिनेशन, राइट, रिकॉम्बिनेशन। यहाँ पर क्या मिल रहा है हमें, रिकॉम्बिनेशन। और मियोसिस की वजह से ही हमें क्या मिल रहा है, क्या हो रहा है, रिकॉम्बिनेशन की वजह से ही क्या हो रहा है, इवोल्यूशन हो रहा है। क्या हो रहा है, इवोल्यूशन हो रहा है। मतलब क्या मिल रही है, वेरिएबिलिटी आ रही है। क्या आ रही है, वेरिएबिलिटी आ रही है। क्या आ रही है, वेरिएबिलिटी। बट इन सब के बेटा इतना पॉइंट ज़रूर लिखा है मैंने, बट अगर हम दिमागदार जैसे बात करें तो इन सब का मतलब एक ही है, क्या, वेरिएबिलिटी, राइट। इन सब की वजह से क्या हो रहा है, वेरिएबिलिटी, राइट। क्लियर है बेटा? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, बताइए। तो देखिए फॉर्मेशन ऑफ गैमीट है ना, यहाँ पर सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस जो है इसमें हमने पहला पढ़ा फॉर्मेशन ऑफ गैमीट, मतलब गैमेटोजेनेसिस, ओके। तो यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए, meiosis is a process that produces gametes which are necessary for sexual reproduction. तो बेटा यहाँ पर मियोसिस से हम क्या बना रहे हैं बताइए, मियोसिस प्रोसेस से हम गैमीट का फॉर्मेशन कर रहे हैं जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए नेसेसरी है, राइट। फिर जेनेटिक इंफॉर्मेशन की हम बात करें तो it activates genetic information for the production of gametophytes और gametes while turning off sporophytic information, right. तो यहाँ पर जेनेटिक इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है, ये एक्टिवेट कर रहा है genetic information for the production of gametophyte और गैमीट्स, और किसको सप्रेस कर रहा है, किसको टर्निंग ऑफ कर रहा है, स्पोरोफिटिक इंफॉर्मेशन को, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस क्यों बोल रहे हैं यहाँ पर स्पोरोफिटिक इंफॉर्मेशन, क्योंकि स्पोरोफिटिक इंफॉर्मेशन कैसी है, डिप्लॉयड है, और हमें हैप्लॉइड इंफॉर्मेशन चाहिए, मतलब हमें क्या चाहिए, गैमीट चाहिए जो कि कैसा होना चाहिए, हैप्लॉइड। तो ये टर्न ऑफ कर रहे हैं स्पोरोफिटिक इंफॉर्मेशन को और टर्न ऑन कर रहे हैं किसको, गैमेटोफिटिक या गैमीट इंफॉर्मेशन को, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? ओके, तो हम आगे बढ़े। मेंटेनेंस ऑफ क्रोमोसोम नंबर, अभी मैंने बोला कि ये क्या करते हैं बेटा, क्रोमोसोम का नंबर को क्या रखते हैं, कांस्टेंट रखते हैं। तो meiosis Maintains the fixed number of chromosomes in sexually producing organism, right? तो जो ऑर्गेनिज्म सेक्सुअली प्रोड्यूस करते हैं उन ऑर्गेनिज्म के अंदर क्रोमोसोम का नंबर क्या रखते हैं, ये कांस्टेंट रखते हैं। क्या रखते हैं? कांस्टेंट, ठीक है। That have half of the chromosomes and, uh, as compare to the mother cell it is vital since chromosome number develops into double after the fertilization. अब आपको याद रखना है दो चीजें, एक हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म और दूसरा डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म। क्या रखना है? एक हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म और दूसरा डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म। तो बेटा हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म भी क्या करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, राइट। हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म भी क्या करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म भी क्या करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, राइट बेटा। चलिए अब हम बात करते हैं किसकी, यहां पर हम बात करते हैं हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म की। किसकी बात करते हैं? हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म की। तो यहाँ पर हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म जो है बेटा, क्या है? हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म जो है ये क्या करता है? माइटोसिस करता है। क्या करता है? माइटोसिस करता है। दोनों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, हैप्लॉइड और डिप्लॉइड। माइटोसिस करके, क्योंकि ये हैप्लॉइड है मतलब एन क्रोमोसोम है, राइट। माइटोसिस करके क्या बनाएगा? गैमीट बनाएगा। क्या बनाएगा? गैमीट। और ये गैमीट जो है इसमें क्या होंगे? एन क्रोमोसोम्स, राइट। वहीं पर डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म कैसे होते हैं? इसमें टू एन क्रोमोसोम्स होते हैं, मतलब यहाँ पर दो कॉपी होती है क्रोमोसोम की, राइट। और यहाँ पर ये मियोसिस करेंगे, क्या करेंगे? मियोसिस, और क्या बनाएंगे जल्दी बताइए? और यहाँ पर बनाएंगे गैमीट। और ये गैमीट कैसे होंगे? हैप्लॉइड, राइट। ये कैसे होंगे? हैप्लॉइड। अब देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की हम बात करें तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है बेटा? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है? Fusion of male and female gamete, right. तो देखिए यहां पर मैं बात करूं, दो प्रकार के गैमीट बने होंगे, एक मेल गैमीट और एक female gamete, male and female. और दोनों में क्या होगा बेटा? दोनों में एन एन क्रोमोसोम होंगे, राइट। इनका क्या होगा? फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन हो गया तो क्या बना? जाइगोट। और जाइगोट में क्या होंगे? टू एन क्रोमोसोम्स होंगे। ये क्या है? जाइगोट। इस जाइगोट में क्या होंगे? टू एन क्रोमोसोम। बट इस जाइगोट का पेरेंट तो हैप्लॉइड था, जाइगोट तो डिप्लॉइड हो गया, ये तो प्रॉब्लम वाली बात है और ऐसा तो नहीं चाहिए हमें, राइट। क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि पता चले ये तो कोई दूसरा ही इंसान दाना बन जाए, राइट। क्लियर है? तो ऐसा तो हमें नहीं चाहिए था। अब क्या करना पड़ेगा भाई? अब क्या होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर होता है बेटा, जाइगोट में होता है गैमेट, जाइगोट में होता है जाइगोटिक मियोसिस। जाइगोट में क्या होगा? जाइगोटिक मियोसिस। क्या होगी? जाइगोटिक मियोसिस। और अब क्या होगा, जो ऑर्गेनिज्म बनेगा, ये ऑर्गेनिज्म जो है वो कैसा हो जाएगा? हैप्लॉइड। ये ऑर्गेनिज्म जो है कैसा हो जाएगा? हैप्लॉइड। ये क्या है? ऑर्गेनिज्म। ये कैसा हो जाएगा? हैप्लॉइड, राइट। वहीं पर मैं यहां पर बात करूं तो यहां पर क्या बना बेटा? गैमीट मियोसिस हुई। तो इस मियोसिस को मैं क्या बोलती हूँ? गैमेटिक मियोसिस। ये क्या होती है? क्योंकि गैमीट फॉर्मेशन के दौरान पर मियोसिस हुई, इसे मैं कहती हूँ गैमेटिक मियोसिस। क्या कहती हूँ? गैमेटिक मियोसिस, राइट। तो यहाँ मेल और फीमेल गैमीट बने, मेल एंड फीमेल गैमीट बने, राइट। ये भी एन, ये भी एन, दोनों का फ्यूजन हुआ तो जाइगोट बना। जाइगोट कैसे बनेगा? टू एन। तो हमें तो टू एन ही चाहिए ना, क्योंकि इसके पेरेंट कैसे हैं? जल्दी बताइए, इसके पेरेंट कैसे हैं? डिप्लॉयड। तो जो ऑर्गेनिज्म होगा बेटा, जो ऑर्गेनिज्म होगा वो भी कैसा होगा? टू एन। ये ऑर्गेनिज्म भी कैसा होगा? टू एन, राइट। तो समझ में आया बेटा, हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म में जाइगोटिक मियोसिस होती है, डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म में गैमेटिक मियोसिस होती है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए? ओके, चलिए अब देखिए assortment of chromosome in meiosis, maternal and paternal chromosomes separate independently. It leads to the reordering of chromosomes and the characteristics controlled by them. The variation help the breeders in enhancing the pro, uh, races of domi, domesticated animals and plant. Right? तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए? चलिए अब क्रॉसिंग ओवर, क्रॉसिंग ओवर में क्या हो रहा है? It leads to the recombination of gene that brings about variation, right. Crossing over की वजह से रिकॉम्बिनेशन, नया कॉम्बिनेशन मिल रहा है जीन का, और इस नया कॉम्बिनेशन की वजह से क्या आ रहा है? वेरिएशन आ रहा है। वेरिएशन का मतलब होता है चेंजेस बेटा, वेरिएशन का मतलब क्या होता है? चेंजेस, राइट बेटा। ओके, तो यहाँ पर नेक्स्ट है म्यूटेशन। म्यूटेशन भी क्या लाता है? वेरिएशन लाता है, चेंजेस लेकर आता है, राइट। तो यहाँ सडन चेंज होता है। Chromosomal and genomic mutations can occur by irregularities of meiotic division. अगर मियोटिक डिवीजन इरेगुलर हुआ, अच्छे से नहीं हुआ, ठीक है, तो इसकी वजह से क्या आ जाएगा? Mutation. Some of these mutations are useful to the organism and are propagated by the natural selection. कुछ म्यूटेशन काफी अच्छे होते हैं ऑर्गेनिज्म के लिए, जिस जिसे कौन फेवर कर रहा है? नेचर फेवर कर रहा है, ठीक है। ये जो प्रोपेगेट है ये किसमें हो रहा है? नेचुरल सिलेक्शन में प्रोपेगेट हो रहा है, राइट। चलिए Evidence of basic relationship of organism, detail of meiosis are basically similar in the vast majority of organisms, indicating their basic resemblance and relationship. Right, clear है बेटा? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए? तो आप देखिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13 एंड क्वेश्चन नंबर 13 है discuss with your teacher about haploid insects and lower plants where cell division occur and. Next है some haploid cells in higher plants where cell division does not occur, right. तो क्या है डिस्कशन? अभी हमने जो सब कुछ अभी इतनी सारी रामकथा पढ़ी वही सब कुछ है। तो देखिए cell division tends to happen in haploid insects, cell division in haploid insects including drone. Drone का मैंने कितनी बार पढ़ाया कि ड्रोन जो है मेल हनीबी जो है वो क्या करता है, गैमीट का फॉर्मेशन करता है। ड्रोन जो है वो हैप्लॉइड होता है बेटा, ड्रोन जो है वो हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म है, तो ड्रोन जो है माइटोसिस करता है और माइटोसिस से गैमीट का फॉर्मेशन करता है, राइट, क्लियर है। वहीं पर of the honey bee and lower plants like gametophytes और ब्रायोफाइट एल्गी एंड टेरिडोफाइट्स। तो बेटा यहाँ पर ये जो ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट एंड गैमेटोफाइट है, सॉरी टेरिडोफाइट है, इनके गैमेटोफाइट में भी क्या होता है जल्दी बताइए, कौन सा डिवीजन होता है जल्दी बताइए। Synergids and antipodals in the embryo sac of the ovules are haploid cell where the cell division does not occurs. ठीक है, तो बेटा कहाँ कहाँ कौन गैमेटोफाइट, देखो गैमेटोफाइट का ही मतलब क्या होता है, गैमेटो का मतलब होता है वो बॉडी जो गैमीट को बनाती है, और जो बॉडी गैमीट को बना रही है वो कैसी है, हैप्लॉइड है। तो गैमेटोफाइट कैसा होता है, हैप्लॉइड। ड्रोन जो होते हैं वो कैसे होते हैं, हैप्लॉइड, राइट। तो ये क्या कर रहे हैं बताइए, ये जो Cell Division है, इनका जो Cell Division है वो कैसा है, हैप्लॉइड Cell Division, राइट। यहाँ पर एंटीपोडल सेल है और सिनर्जिड सेल्स हैं किसमें, एम्ब्रियो में, राइट। ये कैसे होते हैं बेटा, हैप्लॉइड होते हैं, बट ये Cell Division शो नहीं करते, राइट। क्लियर है या नहीं जल्दी बताइए। डीजनरेट हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, डीजनरेट, राइट। तो बेटा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 क्या बोल रहा है बेटा, can there be mitosis without DNA replication phase? क्या विदाउट डीएनए रेप्लिकेशन माइटोसिस हो सकती है? नहीं, नो नो नो। क्यों? क्योंकि हमें अगर क्रोमोसोम का नंबर क्या रखना है, कांस्टेंट रखना है नेक्स्ट जनरेशन में, तो हमें डीएनए का रेप्लिकेशन कराने पड़ेगा, डीएनए का अमाउंट बढ़ाना पड़ेगा क्रोमोसोम में, तभी जाकर क्या होगा, सेपरेशन होगा, राइट। क्लियर है? तो देखिए बेटा, no there is no, can not be any meiotic division without DNA replication in the S phase, right? तो बेटा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जरूरी नहीं सारे क्वेश्चंस बहुत बड़े-बड़े आंसर हो उनके। ओके, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताया? क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया इसका? ओके, तो आगे चले बेटा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15 एंड क्वेश्चन नंबर 15 बोल रहा है can there be DNA replication without cell division? क्या बिना Cell Division के डीएनए रेप्लिकेशन हो सकता है? चलो भाई वो तो आपको पता था, बट ये बताइए can there be DNA replication without cell division? क्या बिना Cell Division के डीएनए रेप्लिकेशन हो सकता है या नहीं? जल्दी बताइए, थोड़ी बहुत जेनेटिक्स तो पढ़ी है, बताइए होगा या नहीं होगा? तो बिल्कुल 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 जल्दी बताइए क्या होगा। तो यहाँ पर yes, DNA replication can takes place without cell division. In order to prepare for cell division, DNA replication is necessary. Cell division is the succeeding logical step that occur post cell division, right बेटा? ओके, अगर किसी प्रोटीन की सिंथेसिस करनी है, किसकी सिंथेसिस करनी है? प्रोटीन की सिंथेसिस करनी है, तो प्रोटीन की सिंथेसिस करने के लिए हमें आरएनए बनाना पड़ेगा और आरएनए हम किससे बनाएंगे? डीएनए से। तो यहाँ पर विदाउट Cell Division भी क्या होता है? डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। In order to prepare cell division, DNA replication is necessary. Cell division is the proceeding logical step that occur post cell division, right? चलिए बेटा, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया बताइए? लिया? आगे बढ़े। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। एंड क्वेश्चन नंबर 16 क्या बोल रहा है बेटा? Analyse the events during every stages of cell cycle and notice how the following two parameters changes, right? चलिए क्या बोला इन्होंने? Analyse the events during every stages of cell cycle and notice how the following type of parameter changes. Okay, number of chromosome, पहला क्या है भाई? नंबर ऑफ क्रोमोसोम मतलब एन पर सेल। ओके बताइए, और दूसरा है amount of DNA C per cell. तो बताइए, मैंने आपको पढ़ाया है, <clears throat> जब मैंने पढ़ाया था सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस, तो मैंने वहां पर बताया था कि माइटोसिस में जी वन में क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर क्या होता है, डीएनए का नंबर क्या होता है। आफ्टर जी वन मतलब एस फेज में डीएनए का नंबर क्या होता है, सॉरी क्रोमोसोम का नंबर क्या होता है, डीएनए का अमाउंट क्या होता है। सेम मियोसिस के लिए भी बताया था कि मियोसिस में मियोसिस वन के दौरान पे डीएनए का अमाउंट क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर क्या होता है, एंड मियोसिस टू में डीएनए का अमाउंट क्या होता है एंड क्रोमोसोम का नंबर क्या होता है। तो देखिए मैंने बताया था कि आपको ड्यूरिंग During G one phase of mitosis क्या होता है बेटा, क्रोमोसोम का नंबर जो है 46 होता है, राइट। और ये क्या है, हम किसकी बात कर रहे हैं, क्रोमोसोम नंबर की, राइट। डीएनए अमाउंट की अगर मैं बात करूं तो डीएनए अमाउंट कितना होता है, 46 पिकोग्राम अमाउंट है बेटा ये। और क्रोमोसोम नंबर जो है वो कितना होता है, 46। ये कब की बात कर रहे हैं हम, जी वन की, राइट। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर एस फेज में क्या होता था बेटा, यहाँ पर डीएनए का अमाउंट डबल हो जाता था, कितना हो जाता था, 92 पिकोग्राम, राइट। और क्रोमोसोम का नंबर कितना हो जाता था, जल्दी बताइए। यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर अभी भी उतना रहता था, राइट। आफ्टर माइटोसिस, माइटोसिस के बाद जब दो सेल बनते थे बेटा, ये एक सेल बन गया और एक मिनट, ये एक सेल बन गया और एक ये सेल बन गया, इन दोनों सेल में डीएनए का अमाउंट कितना हो जाएगा, ये 46 पिकोग्राम ही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आधा इसमें चला जाएगा, आधा इसमें चला जाएगा। बट डीएनए का अमाउंट क्या है, कम हुआ है, पर क्रोमोसोम का नंबर अभी भी उतना ही रहेगा। अगर किसी को कंफ्यूजन है कि मैम डीएनए का अमाउंट कम हो रहा है तो क्रोमोसोम का नंबर क्यों कम नहीं हो रहा है, वो प्लीज एक बार सारी वीडियोस देख ले, राइट। ओके, ये तो हमने माइटोसिस की बात कर ली। तो यहाँ पर एन किसको डिनोट कर रहा है, क्रोमोसोम के नंबर को, और यहाँ पर हम बात करें सी किसको डिनोट कर रहा है, डीएनए के अमाउंट को, आप देख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर सी जो है बेटा डीएनए का अमाउंट है, ये सी है और ये एन है, राइट। ये सी है और ये एन है, राइट। पक्का पक्का। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। वहीं पर मैं बात करूं बेटा किसकी, जल्दी बताइए। अगर मैं बात करती हूं मियोसिस की, तो यहां पर ये मियोसिस वन मान लो, इसे क्या मानो, मियोसिस वन। ये क्या है बेटा, मियोसिस वन। तो मियोसिस वन में क्या होगा बेटा, यहाँ पर डीएनए का अमाउंट हाफ हो जाएगा, क्रोमोसोम का नंबर सेम रहेगा, राइट। क्या ऐसा ही होगा? नहीं, क्रोमोसोम का नंबर क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए, हाफ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्रोमोसोम का नंबर हाफ। कितना हो जाएगा, यहाँ डीएनए कितना है 46 46, क्रोमोसोम नंबर कितना होगा 23 यहाँ पर, और यहाँ पर भी कितना होगा 23, राइट बेटा। जब मियोसिस टू होगी, क्या होगी, मियोसिस टू जब होगी तो क्या होगा, जब मियोसिस टू होगी बेटा तो इससे दो बनेगा, राइट। एक ये सेल बन गया, एक ये सेल बन गया, इससे भी दो बनेंगे, एक ये सेल बन गया, एक ये सेल बन गया, ठीक है। इक्वल बनेंगे, है ना, इक्वल बनेंगे। ऐसा मत सोचना मैम ये बड़े छोटे बनेंगे क्या, एक ये बन गया, एक ये बन गया, एक ये बन गया और एक ये बन गया, राइट, इक्वल ही बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, डीएनए के अमाउंट की बात करूं, डीएनए के अमाउंट की बात करूं मतलब एन की बात करूं तो ये कितना हो जाएगा 23 पिकोग्राम, और क्रोमोसोम नंबर कितना हो जाएगा 23। यहाँ पर भी डीएनए का अमाउंट कितना हो जाएगा 23 पिकोग्राम, और यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर भी कितना हो जाएगा? 23। यहाँ पर भी डीएनए का अमाउंट कितना हो जाएगा? 23 पिकोग्राम और क्रोमोसोम का नंबर कितना हो जाएगा? 23। यहाँ पर डीएनए का अमाउंट कितना हो जाएगा? 23 पिकोग्राम और डीएनए का अमाउंट, सॉरी क्रोमोसोम का नंबर कितना हो जाएगा? 23। ठीक है, तो पहले में डीएनए का अमाउंट क्या हुआ है? कम हुआ है, साथ में क्रोमोसोम का नंबर भी कम हुआ है। सेकंड में क्रोमोसोम का नंबर सेम रहा, डीएनए का अमाउंट कम हुआ है। राइट, क्लियर है? चलिए बेटा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये क्या है भाई? ये क्या है हमारा? मियोसिस टू है। ये क्या है? मियोसिस टू, राइट। चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए? क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? चलिए तो देखिए, in mitotic division the number of chromosomes remains the same. Mitotic division में क्रोमोसोम का नंबर क्या रहता है? सेम, सेम ही था क्रोमोसोम का नंबर। ओके, वहीं पर क्या बोल रहे हैं? Parent cell at prophase and metaphase. At the anaphase stages of mitosis, when the sister chromatid separate and form two nuclei telophase, each of them contain same number of chromosome and the as the parent cell. ठीक है, तो यहाँ पर किसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो होते हैं माइटोसिस में वो क्या होते हैं? सेम होते हैं, बट मियोसिस में नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम नहीं होते, राइट। चलिए, in meiotic division homologous chromosome जो है वो सेपरेट हो जाते हैं, है ना, और टू डिफरेंट पोल्स पे चले जाते हैं एनाफेज वन में। और टीलोफेज वन में क्या हो जाता है जल्दी बताइए? न्यूक्लियर डिवीजन हो जाता है and contains same chromosome number as the parent cell. As two separate nuclei are formed, telophase each contain half of the number of chromosomes compared to the parent cell. Right right? इनका कहना क्या है कि मियोटिक डिवीजन में क्या हुआ, होमोलोगस क्रोमोसोम जो थे वो क्या हो गए, सेपरेट हो गए इनटू टू डिफरेंट पोल्स। कहाँ चले गए? एनाफेज वन पे दो डिफरेंट पोल पे चले गए। Thus during prophase one, metaphase one and anaphase one the cell contain same chromosome. Prophase one, metaphase one, anaphase one में क्रोमोसोम का कंटेंट सेम है, राइट, बट डिफरेंट कब होता है? टीलोफेज के बाद। चलिए तो देखिए anaphase one, the cell contain the same chromosome number as the parent cell. The two separate nuclei are formed in telophase. अब टीलोफेज में दो सेपरेट न्यूक्लियाई बन गई एक सेल के अंदर। Each contains half of the number of chromosomes compared to the parent cell. अब एक न्यूक्लियस के अंदर, एक न्यूक्लियाई के अंदर क्रोमोसोम का नंबर क्या हो गया? हाफ हो गया, राइट। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बेटा? बताइए। अब देखिए during meiosis two the sister chromatids are separated. Meiosis two में बेटा क्या होता है, सिस्टर क्रोमैटिड्स जो होती है वो सेपरेट हो जाती है, right. In anaphase two thus the daughter cell retain their chromosome number the same Cells after the meiosis one, the daughter cells contain n number of chromosomes if the parent cell has 2n chromosomes, right? तो बेटा मियोसिस टू के बाद क्या होता है, जितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स किसमें थे, पेरेंट्स में थे, उसके हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स किसमें हो जाते हैं, डॉटर सेल में, राइट। वो मियोसिस वन के दौरान ही हो जाते हैं, बट मियोसिस टू में चार जो सेल्स बनते हैं, चारों सेल्स में पेरेंट सेल के कंपैरिजन में half number of chromosomes present होते हैं, राइट। तो बेटा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ओके। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? अब हम बात करते हैं अमाउंट ऑफ डीएनए, जिसे हम सी से डिनोट करते हैं। एस और synthesis phase indicates the periodic during, ठीक है, period during which DNA replication और synthesis takes place. Throughout this time amount of DNA per cell become double. तो एस फेज के दौरान पर डीएनए का अमाउंट क्या हो जाता है, double, right. If the initial amount of DNA is signified as two C, then after S phase DNA का अमाउंट क्या हो जाता है, फोर सी, डबल हो जाता है। During prophase, metaphase and anaphase of mitosis the DNA content remain four C. तो एनाफेज तक क्या होता है, डीएनए का कंटेंट फोर सी ही रहता है, राइट। इतना क्लियर है कि नहीं? टीलोफेज के दौरान पे फिर टू सी टू सी हो जाता है, क्लियर है? तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए? ओके, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। क्या बोल रहा है देखिए, आफ्टर टीलोफेज क्या मैंने जो बोला वही है, जल्दी बताइए। तो क्या बोल रहा है बेटा, after the telophase as the sister chromatids, telophase के दौरान पे क्या हो रहा है, सिस्टर क्रोमैटिड्स जो है वो सेपरेट हो गई into two separate nuclei, each nucleus contain two C amount of DNA. यही बोला था मैंने कि टीलोफेज में क्या होता है, amount of DNA half half हो जाता है दोनों न्यूक्लियाई में। Okay, same as the parent cell, DNA का अमाउंट कितना हो जाता है, सेम हो जाता है जैसे कि पेरेंट सेल में था या जी वन फेज में डीएनए का अमाउंट था वैसा ही हो जाता है, मतलब टू सी, राइट। देखिए, in meiosis the daughter cells after first division contain two C volume of DNA. इनका कहना है मियोसिस में the daughter cell after first meiotic, first division contain two C volume DNA which gets half C after the second division. देखिए बेटा होता क्या है, यहां पर भी टू सी होता है, राइट, टू सी डीएनए होता है अमाउंट। एस फेज आया फोर सी हुआ, कितना हुआ फोर सी। अब ये फोर सी जो है ये किसमें गया, मियोसिस वन में गया। मियोसिस वन में कितना हो गया टू सी। अब टू सी जो है मियोसिस टू करेगा, मियोसिस टू में ये क्या हो जाएगा, मियोसिस टू के बाद यहाँ पर सी अमाउंट ऑफ डीएनए बचेगा, राइट, क्लियर है। ये कब हुआ, ये एस फेज हुआ, यहाँ पर ये एस फेज में कितना हुआ ये, राइट, ये एस फेज में हुआ, ये मियोसिस वन में हुआ और ये मियोसिस टू में हुआ, राइट। चलिए बेटा तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। <clears throat> क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए?
स्क्रीनशॉट ले लिया तो यहीं पर हम खत्म करते हैं NCERT solution question number nine to sixteen. I hope आपको हर एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी, जल्दी फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, डेली बेसिस पर आप recorded videos as well as live session attend कर सके। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर, तो पेज को फॉलो करने के लिए सिंपली आपको गूगल या क्रोम पर जाना है एंड वहां टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा। इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है। स्पेशली 11th एंड 12th क्लास के लिए यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल होने वाली है, जैसे कि science stream, commerce stream and humanity stream. और हम बात करें प्लेलिस्ट की, तो प्लेलिस्ट में हमने क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड करी है, तो प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा ncert की पूरी थ्योरी, एडवांस थ्योरी जो कि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ज़रूरी होती है। उसके अलावा NCERT solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question, जिससे आपके हर एक चैप्टर में कोई भी गुंजाइश ना रहे, आपकी स्टडी काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट और स्मूथ हो जाए, राइट। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com, और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल हैं, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे आपको क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास तक के कोर्सेज मिलेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे आपको kindergarten to class twelfth class तक के कोर्सेज मिलेंगे। अब बात आती है इन दोनों चैनल पे कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, तो यहाँ पर हम आपको cbse बोर्ड की प्रिपरेशन कराते हैं। किसकी? CBSE बोर्ड की। क्या सिर्फ CBSE बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है? क्या Magnet Brains का प्लेटफॉर्म स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ हंड्रेड परसेंट फ्री में प्रोवाइड करा रहा है। जी हाँ, मैंने यही कहा और आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।